नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ग्यारह ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and stock split announce किया है। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं ग्यारह स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी हैं, किस किस वैल्यू से अनाउंस करी है, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की Ex Dates क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो का एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं ग्यारह स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से ग्यारह स्टॉक्स जो कि यहाँ पे धमाकेदार dividend and stock split देने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एसिलिया सॉल्यूशंस एंड कंपनी का current stock price currently one thousand four hundred and seventy seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस किया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेंड इंडिया एंड कंपनी का current stock price currently seven thousand five hundred and eighty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एटीन्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे पर्पस वही रहने वाला है dividend का। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because company fundamentally काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड अगर कंपनी ने यहाँ पे एवरेजली जो dividend अनाउंस करती है एवरेजली वही dividend अनाउंस कर दिया दोबारा से, तो भी हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Akzo Nobel India and company का current stock price currently two hundred and fifteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ फरवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर ही रहने वाला है। अब इस स्टॉक की जो बोर्ड मीटिंग है इस कंपनी की, उसमें काफी ज्यादा टाइम है, तो आप अच्छे से अपना मन बना सकते हो। अगर आपको इस स्टॉक समझ में आता है तो इसे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हाईटेक पाइप्स एंड कंपनी का current stock price eight hundred and seventy one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो stock split को लेकर रहने वाला है। आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से stock split अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में काफी अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। एंड अगर ये स्टॉक आप लोगों की वॉच लिस्ट के अंदर में ऑलरेडी एडेड होगा तो आप इसे सही टाइम पे परचेस कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको इसके stock split का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, बल्कि शॉर्ट टर्म के अंदर में स्टॉक में जो भी रैली आएगी उसका भी बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Procter and Gamble Health and company का current stock price currently four thousand rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एट्थ ऑफ फरवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अब प्रॉक्टर एंड गैम्बल हेल्थ जो कंपनी है ये फार्मा सेक्टर की काफी बड़ी कंपनी है एंड अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे dividend अनाउंस किया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में रैली देखने को जरूर से मिलेगी।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जिलेट इंडिया। कंपनी का current stock price currently four thousand nine hundred and seventy seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फर्स्ट ऑफ फरवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Procter and Gamble hygiene health and company का current stock price currently thirteen thousand nine hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अब इससे पहले मैंने आप लोगों को इसी कंपनी की एक और सब्सिडरी कंपनी के बारे में बताया था जिसका नाम है Procter and Gamble health and company का करंट स्टॉक प्राइस 400 रुपीस के ऊपर मैं ट्रेड कर रहा था। अभी मैंने तीन स्टॉक्स पहले आप लोगों को उसके बारे में बताया था, तो आप उस स्टॉक पे भी नजर रख सकते हो because इस स्टॉक ने अगर dividend हाई अनाउंस किया तो डेफिनेटली हमें उस स्टॉक में भी काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी इस स्टॉक के dividend अनाउंस करने की वजह से। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Tata consultancy services and company का current stock price currently three thousand three hundred and eighteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से, जिसके अंदर से सिक्सटी सेवन परसेंट जो सॉरी सिक्सटी सेवन रुपीज़ का जो dividend होने वाला है वो यहाँ पे स्पेशल dividend होने वाला है एंड एट रुपीज़ का जो बाकी का dividend है वो यहाँ पे इंटर्म dividend होने वाला है। साथ ही साथ में बात करें तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब का dividend बनता है एंड वहीं इसकी एक्स डेट की बात करें तो सिक्सटीन ऑफ जनवरी की होने वाली है। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को इसकी एक्स डेट यानी कि सिक्सटीन ऑफ जनवरी से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हेवेल्स इंडिया। कंपनी का current stock price currently one thousand one hundred and ninety nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइनटीन ऑफ जनवरी को एंड पर्पस रहने वाला है dividend का। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कैम्स लिमिटेड। कंपनी का current stock price currently two thousand two hundred and twenty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेवन्थ ऑफ फरवरी को एंड पर्पस वही रहने वाला है dividend का। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है केसीडी इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का current stock price currently ninety six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया वन टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो अभी तक अपकमिंग में है, तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल announcement आता है एक्स डेट को लेकर मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतने यही ग्यारह स्टॉक्स थे जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार stock split एंड dividend देने जा रहे हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Fino media के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.